अब कोई यह सोच सकता है कि चूंकि कृष्ण अर्जुन के मित्र थे अतएव अर्जुन यह सब कुछ उन्हें चाटुकारिता के रूप में कह रहा था, लेकिन अर्जुन भगवत Gita के पाठकों के मन से इस प्रकार के संदेह को दूर करने के लिए अगले श्लोक में इस प्रशंसा की पुष्टि करता है, जब वह यह कहता है कि कृष्ण को पूर्ण पुरुषोत्तम परमेश्वर के रूप में सिर्फ मैं ही मैं ही नहीं मानता, अपितु नारद, असित, देवल तथा व्यासदेव जैसे अधिकारी भी स्वीकार करते हैं। यह सब महापुरुष हैं जो समस्त आचार्यों द्वारा स्वीकृत वैदिक ज्ञान का वितरण प्रचार करते हैं। अतः अर्जुन श्री कृष्ण से कहता है कि वे जो भी जो कुछ भी कहते हैं उन्हें वह पूर्ण सत्य के रूप में स्वीकार करता है। सर्वम एतद् ऋत्यम मन्ये, आप जो कुछ कहते हैं उसे मैं सत्य मानता हूँ। अर्जुन यह भी कहता है कि भगवान के व्यक्तित्व को समझ पाना बहुत कठिन है, यहाँ तक कि बड़े बड़े देवता भी उन्हें नहीं समझ पाते। इसका मतलब यह हुआ कि भगवान मनुष्य से ऊंचे व्यक्तित्व द्वारा भी नहीं जाने जा सकते। अतः मानव उनका भक्त बने बिना भगवान कृष्ण को कैसे समझ सकता है। अतः भगवत Gita को भक्ति भाव से ग्रहण करना चाहिए। किसी को यह नहीं सोचना चाहिए कि वह कृष्ण के तुल्य है, न यह भी सोचना चाहिए कि कृष्ण कोई सामान्य पुरुष हैं या कि एक महान व्यक्तित्व है। भगवान श्री कृष्ण साक्षात साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है। ये तो भगवत Gita के कथानुसार या भगवत Gita को समझने का प्रयत्न करने वाले अर्जुन के कथानुसार हमें कम से कम सिद्धांत रूप से यह स्वीकार करना चाहिए कि कृष्ण श्री कृष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम परमेश्वर हैं और उसी विनित भाव से हम भगवत Gita को समझ सकते हैं। जब तक मनुष्य भगवत Gita का पाठ विनम्र भाव से नहीं करता तब तक उसे भगवत Gita को समझ पाना अत्यंत कठिन है, क्योंकि यह एक महान रहस्य है। जो तो भगवत Gita क्या है? भगवत Gita का प्रयोजन मानव जाति का भौतिक संसार के अज्ञान से उद्धार करना। प्रत्येक व्यक्ति अनेक प्रकार से कठिनाई में है। जिस प्रकार अर्जुन भी कुरुक्षेत्र के युद्ध करने की विवशता के कारण कठिनाई में था। अर्जुन ने श्री कृष्ण को शरण ग्रहण कर ली, फलस्वरूप इस भगवत Gita का प्रवचन हुआ। केवल अर्जुन ही नहीं, वरन हम में से प्रत्येक व्यक्ति इस भौतिक अस्तित्व के कारण चिंताओं से घिरा हुआ है। हमारा अस्तित्व मात्र ही अनस्तित्व के परिवेश में है। वस्तुतः हम अनिस अनिस्तित्व के भयभीत किए जाने के लिए निर्मित नहीं है। हमारा अस्तित्व सामा सनातन है, लेकिन किसी न किसी कारण से हम असत्य में डाल दिए जाते हैं। असत्य का अर्थ है वह जिसका अस्तित्व नहीं है।
कष्ट भोगने वाले अनेक मनुष्य में केवल कुछ ही ऐसे हैं जो वास्तव में अपनी स्थिति जानने के जिज्ञासु हैं, जैसे कि वे क्या हैं, वे इस विषय विषम स्थिति में क्यों डाले दिए गए हैं, आदि आदि। जब तक मनुष्य अपने कष्टों के विषय में जिज्ञासा करने की स्थिति तक जागृत नहीं होता, तब तक उसे यह अनुभूति नहीं होती कि वह कष्ट भोगना नहीं अपितु सारे कष्टों का हल ढूंढना चाहता है। जब तक उसे पूर्ण पूर्ण मानव नहीं समझना चाहिए। मानवता तभी शुरू होती है जब मन में इस प्रकार की जिज्ञासा उदित होती है। ब्रह्म सूत्र में इस जिज्ञासा को ब्रह्म जिज्ञासा कहा गया है। अथातो ब्रह्म जिज्ञासा। मनुष्य के सारे कार्यकलाप असल मान, असफल माने जाने चाहिए यदि वह परब्रह्म के स्वरूप के विषय में जिज्ञासा नहीं करता। एतवत जो लोग यह प्रश्न करना प्रारंभ कर देते हैं कि वे क्यों कष्ट भोग रहे हैं या वे कहाँ से आए हैं और मृत्यु के बाद कहाँ जाएंगे, वे ही भगवत Gita समझने के सुपात्र विद्यार्थी हैं। निष्ठावान विद्यार्थी में भगवान के प्रति दृढ़ आदर भाव भी होना चाहिए। अर्जुन ऐसा ही विद्यार्थी था। जब मनुष्य जीवन के वास्तविक उद्देश्य को, को भूल जाता है तो भगवान कृष्ण विशेष रूप से उसी उद्देश्य की पूर्ण स्थापना के लिए अवतरित होते हैं। तब भी असंख्य जागृत हुए लोगों में से कोई एक ऐसा होता है जो वास्तव में अपनी स्थिति को जान पाने की स्थिति में आता है। उसी के लिए यह भगवत Gita कही गई है। वस्तुतः हम सभी अविद्या रूपी बाधित के द्वारा निगल निगल लिए गए हैं, लेकिन भगवान जीवों पर विशेषतः मनुष्य पर बहुत कृपालु हैं। इस उद्देश्य से उन्होंने अपने मित्र अर्जुन को अपना शिष्य बनाकर भगवत Gita का प्रवचन किया। भगवान कृष्ण का सारथी होने के कारण अर्जुन समस्त अज्ञान अविद्या से मुक्त था, लेकिन कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में उसे अज्ञान में डाल दिया गया ताकि वह भगवान कृष्ण से जीवन की समस्याओं के विषय में प्रश्न करे, जिससे भगवान उसकी व्याख्या मनुष्य मनुष्यों की भावी पीढ़ियों को लाभ के लिए कर दे और जीवन की योजनाओं का निर्धारण कर दे। तब मनुष्य तब मनुष्य तदुना तदुनासार तदनुसार कार्य कर पाएगा और मानव जीवन के उद्देश्य को पूर्ण कर सकेगा। भगवत Gita के विषय वस्तु में पांच मूल सत्य का ज्ञान निहित है। सर्वप्रथम ईश्वर के विज्ञान की और फिर जीवों की स्वरूप स्थिति की विवेचना की गई है। एक ईश्वर है जिसका अर्थ है नियंता और दूसरा जीव है जो नियंत्रित है। यदि जीव यह कहे कि वह नियंत्रित नहीं है अपितु स्वतंत्र है तो वह पागल है। जीव सभी प्रकार के से कम से कम उसके बद्ध जीवन में तो नियमित नियंत्रित है। अथवा।
अतएव भगवत Gita के विषय वस्तु ईश्वर सर्वोच्च नियंता था जीव नियंत्रित जीवात्माओं से संबंधित है। इसमें प्रकृति, भौतिक प्रकृति, काल, समस्त ब्रह्मांड या भौतिक प्रकृति के प्राकाट्य का कला विधि तथा कर्म कार्यकलाप की भी व्याख्या है। यह दृश्य जगत विभिन्न कार्यकलापों से ओतप्रोत है। सारे जीव भिन्न भिन्न कार्य में लगे हुए हैं। भगवत Gita से हमें अवश्य सीखना चाहिए कि ईश्वर क्या है, जीव क्या है, प्रकृति क्या है, दृश्य जगत क्या है, वह काल द्वारा किस प्रकार नियंत्रित किया जाता है और जीवों के कार्यकलाप क्या है। भगवत Gita के इन पांच मूलभूत विषयों में से यह यह स्थापित होता है कि परम भगवान अथवा कृष्ण अथवा ब्रह्म या परम नियंता अथवा परमात्मा, आप जो चाहे कह ले, सर्व सबसे श्रेष्ठ है। जीव जीव गुण में परम नियंता के ही समान है। उदाहरणार्थ, जैसे कि भगवत Gita के के बाद के अध्यायों में बताया जाएगा, भगवान ब्रह्मांड में भौतिक प्रकृति के समस्त कार्यों के ऊपर नियंत्रण रखते हैं। भौतिक प्रकृति स्वतंत्र नहीं है, वह परमेश्वर के निर्देशन में कार्य करती है। जैसा कि भगवत Gita, जैसे कि भगवान कृष्ण कहते हैं कि मया दक्षिणा प्रकृति सूयते सचराचरणा, यह भौतिक प्रकृति मेरे निर्देशन में कार्य करती है। जब हम दृश्य जगत में आश्चर्य आश्चर्यजनक घटनाएँ घटती देख, देखते हैं तो हमें यह जानना चाहिए कि इस दृश्य जगत के पीछे एक नियंता है। बिना नियंत्रण के किसी चीज़ का प्रकट होना संभव नहीं है। नियंता को को न मानना बचपना है। उदाहरणतः एक बालक यह सोच सकता है कि मोटर कार अद्भुत होती है क्योंकि यह किसी घोड़े या पशु द्वारा खींचे बिना चल सकती है, किंतु एक समझदार व्यक्ति मोटर कार की अभियांत्रिक व्यवस्था से परिचित होता है। वह सदैव जानता है कि इस यंत्र के पीछे एक व्यक्ति, एक चालक होता है। इसी प्रकार परमेश्वर वह चालक है जिसके निर्देशन में प्रत्येक कार्य हो रहा है। भगवान ने जीवों को अपने अंश रूप से में स्वीकार किया है, जैसा कि हम अगले अध्याय में देखेंगे। सोने का एक कण भी सोना है, समुद्र के जल में एक बूंद भी खारी होती है। इसी प्रकार हम जीव भी परम नियंता ईश्वर या भगवान कृष्ण के अंश होने के कारण परमेश्वर के सभी गुणों में सूक्ष्म मात्र में युक्त हैं, क्योंकि हम सूक्ष्म ईश्वर के अधीनस्थ ईश्वर हैं। हम प्रकृति के नियंत्रण करने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे कि वर्तमान में हम अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष या ग्रहों में को वश में करने का प्रयास कर रहे हैं। और हमें नियंत्रण करने की यह प्रवृत्ति इसलिए है क्योंकि यह कृष्ण में भी है। परंतु यद्यपि हमें भौतिक प्रकृति पर प्रभुत्व जमाने का की प्रवृत्ति होती है, तथापि हमें यह जानना चाहिए कि हम परम नियंता नहीं है। ये भगवद Gita में समझाया गया है।